नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंग खना हुमियोपेथिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में आपका एक बार फिर से स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे ऐसे विशय की जो विशय क्या सवाल हम लोग तलासते रहते हैं लेकिन जवाब नहीं मिल पाता और जवाब स्वेम हमारे सरीर में हमारे दिमाग में होता है हम लोग बात करेंगे कि जब हम अस्वस्थ होने की तरफ अग्रसर हो पढ़ा रहे हो शुरूवात हुई हो उस समय अपने सरीर के इशारों से हम कैसे पैचान ले कि हम आगे अस्वस्थ होने वाले हैं यह बहुत इंपार्टेंट विशाय साथियों एक मैं छोटी सी एक्जाम्पिल से आपको यह बात समझाना चाहूँगा नार्मली देखा गया है जब हम लोगों को बुखार आने वाला होता है फीवर आने वाला होता है या कोई बहुत सिवेर ठोट इंफेक्शन होने वाला होता है तो गले में खरास शुरू होती है हम सब के होती होगी लेकिन यही खरास आगे चलके बहुत विक्राल रूप ले उस समस्या को वहीं पर ठीक कर सकते हैं ये बात हर बिमारी पर लागू नहीं है कुछ बिमारी होती है जो एक्जोजीनस होती है जो आपको अचानक आती है आप नहीं कर सकते लेकिन 90% बिमारिया ऐसी होती है जिनके लिए आप स्वेम में कुछ कर सकते हैं शरीर आपको इसारा करता है तो आज हम लोग बात करेंगे उसी विशाय में कि कैसे हम अपने सरीर के इस सारे को समझ कर अपने को बेहता रख पाएं अपने मेहनत के पैसे को हम भचा पाएं और यह बहुत ज़रूरी यह साथियों क्योंकि आप देख रहें कि बिमारियों का एकदम से भूचाल आ अगया है परिशानियों का बुचालि है में आ गया है सन 2020 पता नहीं पर आ किरा किशी को नहीं पता वह पाता है हो कल की ही बात है अपने 20 भारतियस है दिक पर बाड़र कर शहीद हो गए चायना लंग दाफ के शहीद हो गए है अभी अभी सुसान आगमसिंग राजपूती का देखा कि कैसे उनोंने आत्मात्या कर ली तो तमाम मानसिक इसचितिया इस दोर में परिवर्तित हो रही है, तमाम बिमारिया आ रही है, तमाम करोना हम सब के सामने है कि कोई सोचा नहीं है कि दीन महीने, चार महीने के लिए पुरी दुनिया हो जाएं को सोचेगा कि कर्फियों तीन महीने का कर्फियों लग जाएगा देश में और आगे भी लगने की सुप्रुगाहट है तो कहने का बतलब यह साथियों की यह परिस्षितियां है जो तकलीफ दे हैं हमको इसका जो है वहाँ अभी से इस पे सजग हो जाना है शरीन की डाइनमिक्स को समझने के लिए हमको पांच जो एनर्जी उनिवर्स में फ्लो करती है उनको थोड़ा समझना पड़ेगा पांच एनर्जी हम सब जो जानते हैं इस उनिवर्स में फ्लो करती हैं वहाँ अर्थ, एर, वाटर, स्पेस और फायर यहां जो पांच टत्व होते हैं इनी का जो इंटर्चेंज एनर्जीज का होता यही हमारा साहीर होता है हम इसपेस से एक आकाल लेके इस धर्टी पे आते हैं और फिर एक आत्मा के रूप में वापस इससे इसपेस में शले जाते हैं एक फैक्ट है मतलब यह प्रोवन फैक्ट है कि सोल को लोगों ने प्रोव करा है कि वह इस्ट करती है तो यहां जो इंटर्चेंज ऑफ एनर्जी जो रहा फ्लो हो रहा है जिससे हमारा बॉडी बन रहा है फिर उसके अंदर चेंजेज हो रहा है वहाँ ही आपको इशारा गर आप समझ लेंगे तो आप अपने अस्वस्त होने से पहले स्वयम को जाल लेंगे कि आपको क्या हो रहा है बड़ा इवाइनर्जी होती है जो येरड स्पेस की होती है घयर और स्पेस का मतलब यह हो गया कि जहां पर आपको ब्लूटिंग होती है गैस बनती है वो सब चीजहां होती है तकारे आती है उस लाहां का जो घ통 होते हो नांट-गाको पाल का लू Temat K、 Sixत होता है जब कर बढ़ भरन तेज एब्जोर्व हो रहा हो और तीसाज़ पाउता है वो होता है slow body structure को रिप्रेजेंट करता है water और अर्थ पो रिप्रेजेंट करता है वह मैंमल में इस तरह मैं इता कहना चाहता हूँ इस बास से कि जब आप के शरीर कोई भी खराब signal आता है जैसे कि आपको ब्लोटिंग हो रही है, आपको विकन सा रही है, आपको डलने सा रही है, आपके सर में दर्दोर, आपके गले में दर्दोर, आपके कान में दर्दोर आए, न제 कहीं कोई समस्या हो रही है, तो कहीं न कहीं इन trois wyd energies का जो combination होता है इसका derailment होता है तो अगर हम इस चीज को समझ जाए तो हम अपनी दिन चर्या को ठीक करके अपना जो रोटीन है डेली उसको ठीक करके अपने को ठीक कर सकते हैं और ये बहुत बड़ी बात नहीं है थोड़ा सा आप अपने पर ध्यान दें शरीर एक सुबुगाहट करता है आपके लिए लेकिन आप उस सुबुगाहट को समझ पाएं ये आपकी कामलियत है और आप समझ लेंगे तो आधा इलाज तो हो गया और आधा इलाज आप स्वेम को मैनेज करके या किसी डॉक्टर किराय लेके कर सकते हैं लेकिन आपको अपने सरीर में जब भी कोई दिक्कत महसूस हो तो एक बार आपको उसको कंसिडर करना ही पड़ेगा और यहाँ ही उसका उपाए है आप इस समस्या को इस तरह सॉल्व कर सकते हैं कि आप अपने सरीर को सुनना सिखें थोड़ा सा अपने जीवन को स्लो करें थोड़ा सा अपनी जीवन को सहुलियत में लाएं आप इस दुनिया की सिटी देख रहें जित्ता लोग दोड़ने वाले उनका क्या हाल हो रहा है तो अपने जीवन को सहुलियत में लाएं अपने सरीर का इशारा समझे पहले वो आपको इशारा करेगा, आप नहीं समझेंगे तो वो चिलाने लगेगा, चिलाने में आएंगे आपको बीमारियां फास्टिंग यानि वरत का सहरा लें, डाइट को बैलेंस रखें आपकी सारी समस्या जीज़े जीज़े निकार होंगी ये सात्यों एक छोटा सा वीडियो था, लेकिन यहां बात ये सिर्फ आपको बताने के लिए देख कि आपका शरीर ही आपको इशारा करता, वही आपका गाइड है कि आप उसके इशारे को समझ के ठीक हो जाए कोई भी दिकत हो तो कोई गुसलची की सक्की राय भी अवश्च ले, मन में आपके कोई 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 हो तो आप हमारे वाट्साइप नमबर पर अपनी कोई कोई कर सकते हैं, कोहिश करें कि आपकी बात का संतोर्चन अच्वाब दे पाए एक छोटा सा वीडियो साथियों लेकिन इसने बात एक बहुत बड़ा मेसेज था कि आपको अपने शरीर के इसारों को समझ के उस पर एक्शन लेना है अगर आपको यहाँ पात अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा आपने चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन दो क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो योहीं प्राप्त करते रहिएगा धन्यवाद कर दुँआ कर दो हुआ हुआ ह two पुछ जा करत दो करते ही दुछ है हुआ है और प्युछ चरूब 280